पीच एक बड़ी खबर आ रहे गया अखिलेश यादाओ और राहूल गांदी की रैली में भीड बेकाबू हुई है दोनों ने ताओं के पहुँचते ही भीड बेकाबू हो गई पूलपुर में बिना बोले निकले राहूल और अखिलेश यादाओ बिना बोले निकल गई लो लिए यहां पर कारेकरता नजर आ रहे हैं भीड नजर आ रही है फूल पूर में बिना कुछ कहें बिना कुछ बोलें बिना लोगों को संबोधित किये राहुल और अखलेश यहां से लोट गए जिस तरह से भीड बेकाबू हो गई बेरिकेटिंग तोड़ कर या आगे बढ़ स्यूक्ट रैली यहां पर होनी थी स्यूक्त रैली का आयूजन हुआ था और यहां पर आप देखें समाझवादी पार्टी के कारेकरता आपको नजर आएंगे हाथों में जंडा लिये नजर आएंगे और यह दौड़ते भागते नजर आ रहे हैं बताय चारा कि भीड इतन प्रत्याशियों के समर्थन में की इसी कड़ी में इंडिया गडवन्दन के सपा प्रत्याशियों अमर्नाशियों के समर्थन में राहुल गांदी और अकलेश यादो की सन्यूग्द जनसभा पूलपूर लोकसभा चेत्र के पड़िला में होनी थी लेकिन वहाँ पर आज जनसभा अस्थर पर एक भगदर का माहौल ना बताया रहा है कि मंच पर जब अकलेश यादो भाशन द बिक्री पड़ी हैं तमाम लोगों की टोपियां जंडे वहाँ पर बिक्रे पड़े हैं और अनतिर्या यह हुआ कि अकलेश यादो और राहुल गांदी को बगएर जनसभा को संबोधित किये वहाँ से वापस लोटना पड़ा खलांकि दूसरी जनसभा उनकी मुंगारी में कर्चना में होनी है जो कि इलाहाबाद संस्दी सीट के लिए होनी है लेकिन वहाँ पर फूलपूर की जंसभा में अकलेश यादो और धन्नेवाद सर्वेश इस वकपूरी जानकारी देने के लिए तो बिजली का कनेक्शन कट गया जिसकी वजह से राहुल और अकलेश को कि अच्छन के ही वापस डिकले हैं फिर वहाँ पार बेकाबू हो गई है तस्वीर इस वकप आपको दिखा रहे हैं